फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में मैं आपको ये बताने जा रहा हूँ कि कैसे आप अपने Samsung Galaxy S24 Android mobile phone में आप अपने मोबाइल फ़ोन के पावर बटन को दबाए बिना आप अपने फ़ोन को switch off कैसे कर सकते हैं। आज के इस वीडियो में मैं आपको डिटेल में जानकारी देने वाला हूँ, तो चलिए यहाँ पे वीडियो को हम स्टार्ट कर लेते हैं। देखिए दोस्तों, आप अपने मोबाइल फ़ोन को ना switch off कर सकते हैं, वो भी पावर बटन को दबाए बिना, वो भी दो तरीकों से switch off कर सकते हैं। मैं आपको बताता हूँ कैसे। देखिए, पहला तरीका ये होता है कि आपको जो है ना अपने मोबाइल फ़ोन का जो क्विक पैनल होता है, ऊपर का ये क्विक पैनल, इसे ओपन करना है। इस पैनल में आपको सबसे ऊपर ये, ये पावर का बटन होता है, इसे टैप करना है, तो आपका एक ये पेज आ जाएगा। इस पेज में देखिए पावर ऑफ का ये बटन है, इसे टैप करेंगे तो इससे आपका फोन switch off हो जाएगा। ये पहला तरीका हो गया पावर बटन को दबाए बिना फोन को switch off करना, ठीक है। अब देखिए दूसरा तरीका क्या होता है कि आप अपने फोन का ना सेटिंग पेज ओपन करिए। सेटिंग पेज में आपको नीचे आना है, यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलता है एक्सेसिबिलिटी, इसे आपको टैप करना है, ठीक है। अब देखिए इस वाले पेज में आपको नीचे की साइड ये ऑप्शन मिलता है इंटरेक्शन एंड डेक्सटेरिटी का, इसे आपको टैप करना है, ठीक है। अब देखिए इसके अगले पेज में आपको ये ऑप्शन मिलता है असिस्टेंट मेन्यू का, असिस्टेंट मेन्यू पे आपको टैप करना है, इसके नेम के ऊपर टैप करना है, ठीक है। तो आपका असिस्टेंट मेन्यू का ये पेज आएगा। इस पेज में आपको सबसे ऊपर ये ऑफ के सामने एक बटन दे रखा है, इस बटन को आपको टैप करना है, ठीक है। तो आपका ये जो नीचे एक पेज आएगा ना, इसमें आपको अलाउ का ये ऑप्शन आपको टैप करना है। तो आपका ये बटन जो है ऑन के सामने वाला ये चालू हो जाएगा, यानी ऑन हो जाएगा। और जैसे ये बटन ऑन होता है तो आपके फोन की स्क्रीन के ऊपर एक इस तरीके का ये जो बटन है, ठीक है, ये फ्लोट करने लगता है। अब देखिए यहाँ पर ये जो बटन होता है ये आपके फ़ोन की स्क्रीन पे सब जगह फ्लोट करेगा, ठीक है ना, सभी ऐप में। तो देखिए अब देखिए इस ये जो बटन है ना, इस बटन को टैप करेंगे तो आपका इस तरीके से एक पेज ओपन होता है छोटा सा। इस पेज को आप लेफ्ट और राइट में स्लाइड कर सकते हैं, इसमें और भी ऑप्शन होते हैं, लेफ्ट और राइट स्लाइड करते हैं तो, ठीक है ना। तो देखिए इस पेज में ना पावर ऑफ मेन्यू का ये ऑप्शन है, इसे आपको टैप करना है, ठीक है। आपका इस तरीके से पेज आ जाएगा। इसमें भी आप जो है पावर का पावर ऑफ का ये बटन दबा के आप अपने फ़ोन को switch off कर सकते हैं, ठीक है। तो ये मैंने आपको ना दो तरीके बता दिए फ़ोन को switch off करने के, वो भी पावर बटन को दबाए बिना, ठीक है। तो इस सेटिंग का यूज़ जरूर करके देखिएगा अपने फ़ोन में।